हलो फ्रेंड्स राधी राधी मेरे चैनल सकी क्रोशेट में आपका स्वागत है आज मैं आपके लिए लाई हूँ जीरो और एक नंबर के कानाजी की बहुत ही अट्रेक्टिव ड्रेस जिसे बिगनर्स भी बना सकते हैं और आप इस ड्रेस को हर साइज में बना सकते हैं तो करना ना भूले ताकि आपको मेरे आने वाले हर वीडियो की अपडेट मिलती रहें तो आईए शुरू करते हैं ड्रेस बनाना कि सबसे पहले हम ड्रेस की चोली बनाना शुरू करते हैं चोली बनाने के लिए हमें चेन लेते हैं एक दो तीन चार पाच छे साथ आठ नो दस ग्यारा और बारा बारा चेन ले ली लास्ट चेन को हम पकड़ लेंगे उसके बाद तीन चेन और बनाएंगे एक दो ऊर तीन 4 चेन के अंदर हम डूबल क्रोशिय बनाएंगे डूबल क्रोशिय Thwin तुड़ी छोटी हाइठ का बनाएंगे क्यूंकि हम छोटे का नाज enchrian के लिए чॉली बना रहे हैं नेक्स चेन में फिर डबल क्रोशिया बनाएंगे, फर्स्ट हमारी तीन की चेन हो गई, उसके बाद हर चेन में एक एक डबल क्रोशिया करते वे हम राउंड को पूरा करते हैं, लिए ते बहले हमने तीन की चेन और इसकी बाद हर चेन में हीके डबल क्रोशय बनाते वेस्थ लाइन को पूरा किया तो इसमें आरे पास टोटल ठर्टीन डबल ख्रोशय आ गए हुं है six two錢 रो में हम double crochet से बनाएंगे दो की चेन ली टर्न किया कि सेम जगम पर half double crochet बना थे है तो दो की चेन और एक हाफ double crochet दो हो गए नेक्स चेनमें फिर से हमगे हम do half double crochet बनाएंगे कि नेक्स्ट में फिर से दो बार कि इस तरह से हम राउंड को पूरा करेंगे हर चीन में तो दो हाफ डबल कुश्य बनाते हम लास्ट के आ गए हैं कि लाउंड के एंड में हम एक ही हाफ डबल कुश्य बनाएंगे हमारी पास थर्टीन डबल कुश्य थे फर्स्ट रो में सेकंड रो में हमने हर चेन में दो-दो हाफ डबल कुश्य बनाए लेकिन लास्ट में हमने एक बनाया तो 26 की जगह हमारे पास 25 हाफ डबल कुशिया हुए थर्ट रो स्टार्ट करेंगे उसके लिए तीन चेन ली टर्न किया अब हम आर्म हूल बनाएंगे तो हम सेम जगह पर नहीं बनाके नेक्स चेन में बनाएंगे और नैक्स में एक और बनाया दो नेक्सच में परले तेंगीचेन यह फिर्ट डबल कुशिया टीन और चार चार डबल कुशिया बनाने के बाद में हम आर्म होन के लिए वन टू त्री फोर चेंज स्किप करके फिफ चेंज के अंदर फिट डबल कुशिय बनाएंगे कि आर्म होल के लिए फ्रंट के लिए चार डबल कुश्य इस तरफ चार इस तरफ और पीछे के पॉश्चन के लिए बैक पॉश्चन के लिए हमें नौ डबल कुश्य बनाएंगे नौ डबल कुश्य हो गए आर्म होल छोड़ेंगे फिर से वन टू त्री फोर फिफ चेंज के अंदर डबल कुश्य बनाया वन नेक्स चेन में फिर से टू नेक्स चेन में फिर से त्री और लास जो त्री की चेन है वहां पर फिर हम एक डबल कुश्य बना देंगे इस तरह से हमारा ये एक नमबर का नाजी की चोली बनकर तयार होगे राउन को जॉइन करेंगे थर्ड चीन के अंदर हमने इसको जॉइन कर दिया स्लिप स्टिश से स्लिप स्टिश करते वे हम आर्म होल तक चले गाएंगे यहां पर हम धीरा बनाना स्टार्ट करते हैं तो इसके लिए फर्स्ट में तीन की चेन ले लिए सेम जगे पर फिर्से डबल क्रोशय बना देंगे एक और अई नेक्स्ट चैन में दो डबल क्रोशिया चोली के अंड में हमारे पास इससीन डबल क्रोश्य बना हर चेन में दो डबल क्रोश्य करते हैं इस राउन को पूरा करेंगे कि रहुंद कि लास्ट में आ गए हैं थार्ड चीन में स्टिस से रहां को जॉइन करेंगे एक गृआ निफ्श काथ लिए ये तो बाद धो डूंग्र ये लनाए है टार। रहा है नेक्स चेन एक बार नेक्स चेन में दो बार डबल क्रोशिया हर सेकंड चेन में दो डबल क्रोशिय करते वे राउंड को कम्प्लीट करेंगे इस तरह से हमने पर चेन में वन नेक्स में टू फिर वन फिर टू फिर वन फिर टू इस तरह से करते वे राउंड कम्प्लीट किया और में आ गए हैं यहां वन डबल कोशिय बनाया लास्ट में हम तू डबल कोशिय बनाएंगे और थर्ड चेन में राउंड को स्लिप स्टेश से जॉइन करतेंगे अब हम पैटन बनाना स्टार्ट करेंगे इसके लिए वान टू थ्री चेन दी सेम चेन में सेम जगह पर फिर से डबल कोशिय बना देंगे दो की चेन एक चेन स्किप करके नेक्स चेन में डबल कोशिय बनाएंगे लेकिन उसे हम पूरा नहीं करेंगे एक फिर से दागा लेकर सेम जगह पर डबल ट्रोशर बनाएंगे लेकिन उसको हम पूरा नहीं करेंगे हमारे पास तीन दागे हो गये हैं तीनों का हम एक साथ निकाल देंगे दो चेन लिए फिरसे बनाते हैं एक चेइन स्किप की नेक्स चेन की अंदर डबल ट्रोश या बनाएंगे लेकिन उसको हम complete नहीं करेंगे फिर से धागा लिया same chain में फिर से रबन कोश्या बनाएंगे लेकिन उसको हम पूरा नहीं करेंगे और तीनों को एक साथ मिकाल देंगे दो चेन लिए next chain skip किया say next में इसी तरह से कि इस तरह से करते वे हम राउंड को complete करेंगे राउंड के लास्ट में आगे हैं तो की चेन लेंगे और जॉइन कर देंगे कि अधाब कर देंगे नया धागा एड करेंगे तीन चेन लेंगे सेम जगह पर डबल क्रोश्य बनाएंगे लेकिन उसको हम कंप्लीट नहीं करेंगे दोधा का निकाल दिया लेकिन उसे हम पूरा नहीं करेंगे सी तरह से नेक्स्ट उसी जगह पर फिर से इसी जगह पर एक बार तीन की चेन उसके बार तीन बार हाफ डबल क्रोश्य करके सभी को एक साथ निकाल दिया एक दो तीन तीन चेन लेंगे नेक्स्ट होल में फिर से इसी तरह से डबल क्रोश्य कंप्लीट नहीं करेंगे फूर टाइमस बनाएंगे त्री फूर सभी लूप्स एक साथ निकाल देंगे तीन चेन नेक्स्ट होल में फिर से इसी तरह है वन टू त्री फूर इस तरह से कंप्लीट करते वे हम राउंड पूरा करेंगे इस तरह से हमने राउंड पूरा कर लिया तिन की चेन बनाकर राउंड को हम जॉइन कर देंगे धागा कर देंगे इसी जगे पे नया धागा लगाएंगे इसी जगे पे नया धागा जॉइन करेंगे सेम प्लेस पे एक सिंगल क्रोशे बनाएंगे एक की चैन लिए नहीं सेम जगे पे हम 5 ताइमस डबल क्रोशे बनाएंगे 3,4,5 एक चैन लिया और इसी जगे पे एक सिंगल क्रोशे बनाएंगे इस तर असी ये लीव तैयार होगे नेक्स पेस के अंदर सिंगल क्रोशे बनाएंगे से जगे पे एक चैन लिया सेम प्लेस पर एक सिंगल क्रोशे बनाएंगे नेक्स चैन में फिर से एक सिंगल क्रोशे लिया एक चैन ली और फाइफ टाइम डबल क्रोशे बनाएंगे एक चैन लेकर इसी चैन लेकर सिंगल क्रोशे बनाएंगे इस तरह से यह राउंड कंप्लीट करेंगे देखिए यह हम पूरा कर चुके इस राउंड को राउंड के लास्ट में आ गए हैं कि सिंगल क्रोशे बाद एक चैन बाच पार डबल क्रोशे बनाएंगे एक चैन लेकर सिंगल क्रोशे बनाएंगे नेक्स्ट होल के सिंगल क्रोशिया में स्लिप स्टिच करते भी जॉइन कर देंगे अधर कट करें अधर सी ड्रेस हमारे कंप्लीट वी अब चूली का बॉडर बनाएंगे इसके लिए धागा स्टार्ट किया यहां पे नेक्स्ट डबल क्रोशिया के बीच में हाफ डबल क्रोशिया बनाएंगे दो बार नेक्स्ट में फिर से हाफ डबल क्रोशिया बनाएंगे आप चाहें तो इसके अंदर सिंगल क्रोशिया भी बना सकती हैं आपकी इच्छा भी है नेक्स्ट में फिर से दोबर बनाएंगे कॉर्नर पर आ गये हैं एक चेन लिया फिर से दोबर बनाएंगे दो डबल क्रोशिया स्किप करके होल के अंदर फिर से दो हाफ डबल क्रोशिया बनाएंगे नेक्स दू स्किप करते हैं पिर से दू हाफ्ट पर पुश्य बनाएंगे यहां मारे पास थर्टीन डबल क्रोश्या है तो हम बीच में ने कि वात एक सिंगल हाफ्ट उल कोश्य बनाएंगी उसकी बाद में दोडु शक्यूर्स करतेवें हर हूद में दोड़कृष रहा रह डबल कुश्या हर हर हो यहां co नह color हैं युह दोख दबल कुश्या बनाया है पिदिगे चेनिट है कि सीम होल में फिर से दो बार बनाया इस तरह से करने से हमारा यह पॉर्णर बन जाता है नेक्स में फिर से दो बार नेक्स्ट में फिर से दो बार लास्ट होल में सिंगल क्रोशिय करके जहां स्टार्ट किया था वहां पर स्लिप नॉट बनाते वे धागा कट कर देंगे इस तरह से हमारी ड्रेस कंप्लीट हो गई यहां पर हम स्टोन लगा सकते हैं इस तरह से इस तरह से हम इसको डेक्रीट भी कर सकते हैं आप अपनी पसंद से कुछ और भी लगा सकते हैं पेस्टिंग पर्ल्स वगरा इस तरह से हम यह ड्रेस कंप्लीट करें कि आशा है आपको यह ड्रेस बहुत पसंद आई होगी प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें शेयर करें और कमेंट करें थैंक यू राधी राधी करें लाधी करें लाधी